हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आप सभी के अपने इस यूटीब चैनल पर दोस्तों आज फिर से मैं लेकर करके हूं आप सभी लोगों के लिए ट्रैवल सीरीज का एक और व्लॉग और दोस्तों आज मैं आप लोगों को विजिट कराने वाला हूँ दि इसमें से एक मॉनुमेट मैंने भी तक व्इजिट नहीं किया गृष्ट मुझे साउटम्मिनार के साइट कुछ काम था तो हमने सोचा मेरे दोस्त के साथ में कि क्यों न हम् prohib cic कर ले कुत्व मिनार को आप लोगों के साथ में इस विजिट को शेर किया जाए एक एक चीज कुत्व मिनार के बारे में कि क्या कुत्व मिनार में सिर्फ जो मिनार है वही है उसके अलावा भी घूमने वाली काफी सारी चीज़ है राइट दोस्तों इंट्रेंस की मैं बात करूं सबसे पहले अगर आपको 360 डिगरी का मैं व्यू दू कुतम मिनार का जिसमें आपके पार्क्स आपका कुतम मिनार एंट्रेंस आपकी इंट्रेंस और एक्जिट आएगी तो इस तरफ से जो है कुतम मिनार की इंट्रेंस है इस तरफ इंट्रेंस है और इस तरफ आप देखेंगे तो दोस्तों इस तरफ जो लोग जा रहे हैं यह एक्जिट है राइड जब आप इस तरफ देखेंगे तो इस तरफ आप यह जो मिनार बनी हुई है और फोड़ा साथ आप देखें तो हमारी जो मेन अट्रेक्षन है वो आप लोगों को देखती है इस तरफ आप जब आप देखते हैं अधर भी पुरानी पुरानी चीजे बनी हुए है जब आप इधर देखते तो इदर पार्क्स वगएरा है पेड़ वगएरा है साथ ही साथ सब सब जगा के न आपको डीट मेल मैप कुत्व मेनार का सब आपको दिया हुआ है दोस्तों सबसे जो और सेंटर का जो रास्ता हैं उससे जाते हैं कि इस तरफ आप देखेंगे काफ़ी सारे प्रेड वगएरा पार्ट वगएरा है लोग फोटो वगएरा वीडियो वगएरा बना रहे हैं सामने ही हमारा कुटम में आ रहाएं रर्याई सामने कुछ कंस्ट्रक्शन भी हो रही है और इस तरह की कछ लाकृतियां हैं जहां पर लोग बैठ सकते हैं फोटो वगएरा खिच्छवा सकते हैं तो इसने पर अब है आप अब है आप आप अब है इस एक पूटो में कुटम मिनार इतना अच्छा नहीं लगता लेकिन एक्च्छल में देखने पर सीरियस्ली बहुत सुंदर है कुटम मिनार बिल्कुल नजदीक से मैं आपको दिखाने के कोशिश करूँगा सी कितनी सुन्दर है यह मारत इस पर उर्दू में नकाशिवी की हुई है यह दोस्तों बिल्कुल नजदीक से तो तो मिनार इसकी डिजाइनिंग आप देखेंगे एक साइड राउंड फिर बीच में ट्राइंगल फिर राउंड फिर ट्राइंगल फिर राउंड फिर जैसे पहली मंजल पर फिर डिजाइनिंग के हुई है नकाशी फिर सेम डिजाइन वह दो रहा हुआ है राउंड ट्राइंगल रा तो इधर भी उपर गुंबद और शायद वो बाज बैठा हुआ है दोस्तों संसेट का टाइम है रश सीरियसली मैं आप लोगों बताऊना बहुत ज्यादा रश है सुन्दर सुन्दर फॉर्णर्स ज्याएं रहे हैं वाव भीड़ आप देखिए बहुत ज्यादा और तो कंस्ट्रॉक्शन है अभी जारी है इसकी कंस्ट्रॉक्शन कुछ-कुछ जगा से तूटी पढ़िया है इमारा जो है तो उसका निर्मान चल रहा है लोग जो है भाई उन्दर जा जाके फोटो की चुआ रहे हैं वाव दोस्तों कुत्व मिनार के जस्ट बिल्कुल साइड में एक और नई चीज को हम एक्स्प्लोर करते हैं जो पत्थर है में आपको बिल्कुल क्लोज ली कि सबसे इंट्रेस्टिंट पार्ट गौतम बुद्ध कि प्रतिमा इस नकाश्ची में बनाई गई है इसके खूब्चुरत चीज और क्या मिलेगी वाओ अमेजिंग कि इसारे ब्लॉक्स तो यहां पर कुतुम मिनार के बगल में यहां पर एक दर्गाह काइंड ओफ कि यह आपको दिखेगी जिक्र कहीं नहीं किया हुआ कि यह दर्गाह है क्या है कुछ भी स्थी वगयरा इसके साथ में कुछ ऐसा लगाया नहीं हुआ है जहां पर पढ़कर के पता चल सकी दर्गाह है क्या है कब्र वगयरा एक राइट एक और चीज जिसका आपने बहुत जिक्र सुना होगा जो अब यह लोहे का पिलर जो बहुत पुराना है बिलकुल भी इसमें रस्ट नहीं पगड़ती है जंग नहीं लगती है एक आगे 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 कि अब इसके खाशे ते दोस्तों इस लोहे में जो लोहे का पिलर है इस पर रस्ट भी पगड़ता इसमें जंग नहीं पगड़ती है पता नहीं क्या इसके पीछे साइंस है आप देखेंगे पासे तो इसमें भी कुछ लिखा हुआ है यह देखिए यह बिल्कु शॉकिन चीज़ है लोहे का होने के बावजूद में रस्ट नहीं पगड़ते हैं जब से कुछ मिनार है तब ही से यह जो आयरेंट पिलर है यह भी खड़ा हुआ है हमारी इमारत की तरह दोस्तों फॉट टोड़े कुछ भी ने लिगिन अपने आप में बहुत सुंधर है पिक्चर में आपको जितना देखता है एक्च्व में उससे कहीं ज्यादा सुंधर है आयरें पिलर यहां पर है इसको आप देख सकते हैं जो जिसमें जंग नहीं लग और मिलते हैं अगले व्लोग में बुबाई टेक केर